अच्छा सुनू सब्सक्राइब करते वक न घंटी बचा देना हलो एबरिवन वेलकम टू मैच चैनल दोस्तो परसना वली 8.2 परसना क्या 3 जो की बहुत ही इंपोर्टेंट है हर बार एक्जाम में आता है ठीक है तो यहाँ परसन देखते हैं यदि 10A बरावर A प्लस B बरावर रूट 3 और 10A मेनस B बरावर रूट 3 तो 0 डिगरी यानि A प्लस B 90 डिगरी यानि कह रहा है कि 0 डिगरी से बरा तथा 90 डिगरी से कम या 90 डिगरी हो ठीक है तो A का मान जो है B से बरा हो तो A और B प्राप्त करना है A प्लस B का जो मान है वो 0 डिगरी से बरा और 90 डिगरी से कम हो ठीक है तो A और B का मान ग्याद कीजिए तो यहाँ लिखेंगे हम हल बरावर हल बरावर लिखेंगे चुकि दिया गया है दिया गया है 10A प्लस B बराव तो लिखेंगे नीचे में जो का तो टैन ए प्लस बी बराबर हना और टैन साट अंस कमान होता है रोड थीरी ठीक है टैन तिरकोन मीति सानी ये द्वारा टैबल में आप देख सकते हैं टैन साट अंस कमान होता है रोड थीरी ठीक है तो टैन साट अंस कमान हो ग mortar थीरी अब टैन ओर टैन कैनσιल हो गया तो हमें प्राप्त हो रहा है a plus b बराबर 60 ठीक है तो इसे हम माल लेते हैं समिकरन first क्या हो गया यह समिकरन first हो गया अब आगे देखते हैं 10 a minus b बराबर 1 by root 3 ठीक है तो लिखेंगे और और 10 a minus b बराबर 1 by root 3 ठीक है तो नीचे में जो करतु लिखेंगे 10 a minus b बराबर और 1 by root 3 10 30 ans का मान होता है 10 30 ans का मान होता है 1 by root 3 तो यहां लिखेंगे 10 30 ठीक है और 10 और 10 cancel हो गया तो हमें प्राब्ट हो गया a minus b बराबर 30 ठीक है तो यह हो गया समिकरन second दो समिकरन हमें प्राब्ट हुआ अब इन दो समिकरन को हम लिखेंगे समिकरन फर्स्ट और सेकंड को जोरने पर क्या लिखेंगे जोरने पर तो समिकरन फर्स्ट में है ए पलस बी बरावर साट और सेकंड में है ए मैंस बी बरावर तीस तो लिख लेते हैं हम यहाँ पर A पलस B बरावर 60 और A मैनस B बरावर 30 अब इसको क्या करेंगे हम जोरने पर जोरने पर कोई भी चिन नहीं बदलता है जैसे कि यहां पलस लगा हुआ है तो पलस ही है मैनस है तो मैनस पलस है तो पलस ठीक है अगर यहां लिखे रहते हैं मैनस यानि घटाने पर तो इसका चिन पलस है यहां पर तो मैनस हो जाता है मैनस है तो पलस पलस है तो मैनस हो जाता है तो यहां तो हम लिखे हैं जोरने पर तो A और A कितना हो गया 2 A जैसे कि एक आम एक आम दो आम हो गया ठीक उसी तरह एक और एक A और A 2 A हो गया और इसे घटाने पर क्या बचा 0, B मेंसे भी गया अब 60 और 30 कितना हो गया 90 4 और 4 संख्या जिसमें लगा रहे है वो 5 जो है नीचे रहेगा और 4 ये वाला A जो है बराबर मिरेगा 2 नीचे आ जाएगा, 90 ऊपर चल जाएगा भाग देने पर कितना आया 45 दूना 90 तो ये एक कमान कितना निकला 45 जदि एक कमान निकला है 45 तो बी कमान कितना निकलेगा पता है एक कमान निकलने पर बी कमान असानी से निकल जाएगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग समिकरन फर्स्ट में एक कामान रखने पर, समिकरन फर्स्ट में एक कामान रखने पर, समिकरन फर्स्ट क्या है, एक कामान तो निकल चुका है, एक जगह पैतालिस लिख देंगे, ठीक है, पलस भी बराबर साथ, अब हम बी को बराबर मिलेंगे, क्योंकि बी कामान निकालना है तो B बरावर 60 यह 45 कि दर है बरावर सी दर है न तो इधर लाना है तो क्या हो जाएगा इसमें पलस लगा हुआ है तो मैनस हो जाएगा अब इसमें चिन क्यों नहीं बदला क्योंकि बरावर से उधर है न साथ देखिए बरावर से उधर ही है उधर है उधर ही है ठीक है प्लस चुपा हुआ है तो मैंने सुझाए अब B को बराबर अब B बराबर घटाने पर कितना बचा 15 ठीक है तो यहां A और B A और B कमान निकल चुका है एक बार आप question की तरफ देख लिजिए A पलस B का जो value है यह वो 0 से बढ़ा और 90 से कम यह 90 हो जिसमें A कमान B से बढ़ा हो ठीक है तो यहां A कमान बढ़ा हो ठीक है और B कमान है 15 और पता है 0 से कम यह 90 जिरो से बढ़ा और 90 से कम हो तो 0 से 15 और जो 45 निकला है वो 0 से 12 है नवे से कम है ठीक है तो यही रहा आपका answer अच्छा सुनू सब्सक्राइब के नेक्स विडियो और थैंक यू